Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं सीमा मिश्रा और आप सबका मेरे चैनल पर स्वागत है। कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स, आज मैं आकर लेकर के आ गई हूँ बहुत ही टेस्टी रेसिपी। तो चलिए देखते हैं कैसे बना रहे हैं। तो यहाँ पे हमने ले लिया है 1 कप बेसन, इसमें हमने डाल दिया है आधा चम्मच हल्दी पाउडर और डाल दिया हमने लाल मिर्ची पाउडर डाल दिया है इसमें आधा चम्मच हमने डाल दिया अजवाइन। फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी सब्जी बन करके तैयार होगी। तो यहाँ पे हमने डाल दिया है हींग, हींग ज़रूर डालें इसमें और टेस्ट के अकॉर्डिंग हमने डाल दिया नमक। फ्रेंड्स, आज हम बेसन की सब्जी बनाएंगे बिल्कुल अलग तरीके से, एकदम नए तरीके से। तो यहाँ पे अब हम इसमें डाल देंगे 2 चम्मच सरसों का तेल। सरसों का तेल डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। चम्मच से मिक्स करें या हाथ से अच्छे से मिक्स कर लें। ये देखिए, तो हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड्स, ये सब्जी एक बार आप बनाएंगे ना तो बार-बार बना करके खाएंगे, बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है ये। इसको हम थोड़ा सा पानी डाल करके अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमने डाल दिया धनिया पाउडर। धनिया पाउडर हम पहले नहीं डाले थे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ऐसे ही होना चाहिए इसका पेस्ट, हमें ऐसा ही पेस्ट चाहिए। और यहाँ पे हमने तवा रख दिया गर्म होने के लिए गैस पर। तवा हमारा गर्म हो चुका, हमने इसमें डाल दिया 1 चम्मच रिफाइंड ऑयल। और अब हम जो हमने पेस्ट तैयार किया है उसको हम डालेंगे और इससे हम अच्छा पतला सा चिल्ला बनाएंगे। फ्रेंड्स, 2 से 3 चम्मच तेल में हम आज की सब्जी बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनेगी, इतनी टेस्टी कि इसके आगे पनीर भी फीकी पड़ जाएगी। तो देखिए, हमने इसको अच्छे से फेंट चला दिया, अच्छे से सेट कर दिया है अपना पेस्ट। और अब हम इसको पलटेंगे। तो फ्रेंड्स, हमें ये एक ही साइड सेकना है, दोनों साइड से नहीं सेकना है। तो ये देखिए, हम एक ही साइड सेक लेंगे और इसको हम ये देखिए ऐसे पलट देंगे और पलट करके इसको हम कलछी से थोड़ा सा दबा देंगे जिससे अच्छे से सेट हो जाए। और ऐसे ही हम जितने भी और भी हैं पेस्ट फ्रेंड्स, जितना पेस्ट हमारा है उसका हम सारा का चिल्ला बना लेंगे। और यहाँ पे हमने गैस पे रख दिया था कढ़ाई, कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी थी। उसमें हमने डाल दिया 2 चम्मच सरसों का तेल, 1 टमाटर है, 2 हरी मिर्ची है और 2 प्याज थे फ्रेंड्स, उसको हमने काट करके डाल दिया है। तो इसको हम फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, बस हल्का सा फ्राई करना है। तो यहाँ पे हमने फ्राई कर लिया है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हम इसको एक प्लेट में निकाल लिए हैं। और जब तक हम इसको निकाल करके रखेंगे ठंडा होने के लिए। तब तक हमने जो चिल्ला बनाया था उसको हम छोटे छोटे पीसेज में काट लेंगे। तो ये देखिए हम इसको ऐसे काट लेंगे। सारा जितना भी हमने बनाया चिल्ला सारा हम ऐसे काट लेंगे। और अब हम चल रहे हैं अपना ग्रेवी के लिए। ये हमने जो प्याज, टमाटर, चुकंदर फ्राई किया है, ये हम ग्रेवी के लिए फ्राई किए हैं। तो चल रहे हैं अब हम इसको ग्रेवी बनाने के लिए। तो यहाँ पे हमने ले लिया मिक्सर जार, उसमें हम डालेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने चुकंदर भी काट लिया है। और अब हम ये टमाटर जो हमने एक टमाटर सीधा डाला था उसको हम काट लेंगे छोटे छोटे टुकड़ों में। तो ये देखिए हमने काट लिया है टमाटर को। फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होती है सब्ज़ी हमारी ये। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और इसमें हम प्याज, चुकंदर, हरी मिर्ची ये सारा हम डाल देंगे मिक्सर जार में। और यहाँ पर अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच दही। फ्रेंड्स, दही एकदम फ्रेश दही होनी चाहिए। तो ये देखिए हमने दो चम्मच दही डाल दिया है। फ्रेंड्स, चुकंदर डालने से बहुत ही अच्छा कलर आता है और टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता, टेस्ट भी अच्छा लगता है और फ़ायदा भी करता है चुकंदर, तो इसीलिए चुकंदर ज़रूर डालें। तो ये देखिए अब हम इसका अच्छे से पेस्ट बना लेंगे अपना मसाला। तो ये ग्रेवी हमारी तैयार हो गई। देखिए कितना अच्छा कलर आया इसका, बहुत ही अच्छा कलर आया। फ्रेंड्स, आप इसको छानना चाहें तो छान सकते हैं, हम छानेंगे नहीं। तो चल रहे हैं अब हम इसको बनाने के लिए। तो यहाँ पे हमने डाल दिया सरसों का तेल दो चम्मच कढ़ाई में। तेल हमारा गर्म हो चुका है, उसमें हमने डाल दिया जीरा आधा चम्मच, एक तेज़पत्ता डाल दिए हैं, दालचीनी डाल दिए हैं हमने और लौंग डाल दिया है, बड़ी इलायची डाल दिया है, ये सब हमने डाल दिया है साबुत मसाले। और इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे साबुत मसालों को। तो ये देखिए फ्रेंड्स, साबुत मसालों को हमने फ्राई कर लिया है। गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे और अब हम इसमें जो हमने ग्रेवी तैयार की थी उसको हम डाल देंगे और अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर लग रहा है, जबकि अभी इसमें हमने कोई भी मसाला नहीं डाला है, फिर भी बहुत अच्छा कलर आता है। फ्रेंड्स, आप पनीर बनाएं या राजमा बनाएं, उसमें भी डाल सकते हैं चुकंदर। तो ये देखिए अच्छे से उबल रही है हमारी ग्रेवी। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे, सूखे वाले मसाले। तो यहाँ पे हमने डाल दिया आधा चम्मच हल्दी पाउडर और यहाँ पे हमने डाल दिया लाल मिर्ची पाउडर। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं जितना भी तीखा खाते हो आप। और यहाँ पे हमने डाल दिया कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हमने यहाँ पे डाल दिया है सब्जी मसाला और एक चम्मच डाल दिया हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर। और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा कलर आया है ये। मात्र दो चम्मच सरसों के तेल में देखिए कितनी अच्छी हमारी ग्रेवी बन करके तैयार हो गई है।
और हमारी ग्रेवी उबल रही है अच्छे से। देखिए ग्रेवी हमारी जो उबलने लगेगी, उबल रही है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। यहाँ पे एक गिलास पानी हमने डाल दिया है। अब हम टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे नमक। आप अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं, जितना भी ग्रेवी गाढ़ी पतली रखना चाहें। और जब हमारी ग्रेवी उबलने लगी है, अब हम इसमें जो हमने चिल्ला काट करके रखा था उसको हम डाल देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो चिल्ले को फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन हम कम से कम तेल में बना रहे हैं तो इसीलिए हम फ्राई नहीं किए हैं। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी पाँच मिनट तक लगभग उबल चुकी है। पाँच मिनट उबलने के बाद गैस का फ्लेम हमने लो कर दिया है और इसका अभी हम थोड़ी देर तक और उबलने देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल के लिए न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुंचे। और मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करिएगा। तो देखिए कितनी टेस्टी हमारी ये सब्ज़ी बन करके तैयार हो रही है। हमारे यहाँ तो फ्रेंड्स सबको बहुत पसंद आती है। घर में कोई सब्ज़ी ना हो, कोई गेस्ट आ जाए तो फटाफट से ये सब्ज़ी बना करके खिलाइए, इतनी तारीफ़ मिलेगी आपको। और फ्रेंड्स, अब हम इसमें ऐड करेंगे मलाई। आपके पास क्रीम हो तो आप क्रीम डाल सकते हैं, हमारे पास क्रीम नहीं थी तो हमने दूध की फ्रेश मलाई ले लिया है, उसको चम्मच से अच्छे से फेंट लिए हैं। तो तीन चम्मच यहाँ पे हमने मलाई डाल दिया है। देखिए कितनी टेस्टी हमारी सब्ज़ी लग रही है, बहुत ही टेस्टी लग रही है फ्रेंड्स देखने से ही, और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगी थी। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी लगभग दो मिनट तक उबल रही है मलाई डालने के बाद भी। और अब हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला। तो ये देखिए हमने आधा चम्मच गरम मसाला ऐड कर दिया है। और अब हम यहाँ पे डालेंगे कस्तूरी मेथी। हाथ से क्रश करके कस्तूरी मेथी डाल दें। हरी धनिया भी डाल करके आप सर्व करना चाहें तो हरी धनिया भी डाल सकते हैं। यहाँ पे हमने कस्तूरी मेथी डाल दिया है। अब देखिए हम लगभग दो मिनट तक उबलने के बाद हमारी सब्ज़ी तैयार हो गई है। गैस को हमने बंद कर दिया है। अब हम इसको सर्व करके दिखा रहे हैं। देखिए कितनी टेस्टी लग रही है सब्ज़ी बनने पर। फ्रेंड्स प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, वीडियो को फुल वॉच करिएगा और लाइक करिएगा। तो कमेंट करिएगा फ्रेंड्स कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। देखिए कितनी टेस्टी लग रही है, बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। तो इसके ऊपर से हमने थोड़ा सा मलाई डाल दिया है। तो ये देखिए हमारे यहाँ तो सबको बहुत पसंद आई थी। आप बनाइएगा और कमेंट करिएगा कि आपको कैसी लगी और फुल वॉच करिएगा। फिर मिलते हैं न्यू वीडियो पर, न्यू रेसिपी पर। Bye bye, thank you.